Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम बात करेंगे HERON'S FORMULA के अगली एक्सरसाइज यानी कि पहली एक्सरसाइज एक्सरसाइज 12.1 के बारे में। इससे पहले हमने इस चैप्टर के बेसिक फॉर्मूलाज के बारे में बात करा था, तो आज हम इस वीडियो के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, यानी कि एक्सरसाइज के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, find the area of a triangle whose two sides are 18 and 10 centimetre and the perimeter is 42 centimetre. यानी कि आपको एक ट्रायंगल दे रखा है ये, जिसको मैं यहाँ बनाता हूँ, जिसकी दो साइड यानी कि एक साइड है 18 सेंटीमीटर और एक साइड है 10 सेंटीमीटर, और इस पूरे का पेरीमीटर दे रखा है 42 सेंटीमीटर। सबसे पहले लिखेंगे हम गिवन। गिवन में क्या क्या दे रखा है, फर्स्ट साइड यानी कि फर्स्ट साइड दे रखी है जो आपकी ए मान लो वो हो गई आपकी 18 सेंटीमीटर। सेकेंड साइड यानी कि दूसरी साइड दे रखी है ट्रायंगल की, जो आपकी मान लो बी हो गई वो हो गई आपकी 10 सेंटीमीटर, और जो थर्ड साइड है वो आपको अभी पता नहीं है, यानी कि थर्ड साइड सी जो हो गया आपको पता नहीं है। अब पेरीमीटर दे रखा है आपको, यहाँ पर आपको पेरीमीटर कितना दे रखा है, पेरीमीटर दे रखा है आपको 42 सेंटीमीटर, ठीक है, 42 सेंटीमीटर। अब पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, sum of all sides, sum of all side, sum of all sides होता है perimeter, sum of all sides होता है यानी कि 42 हो जाएगा। सम ऑफ ऑल साइड्स यानी कि a plus B plus C बराबर 42, और ए और बी तो आपके पास है 18 plus 10 plus C is equal to 42 हो जाएगा, ठीक है। अब 18 प्लस 10 कितना होता है, 28 plus C is equal to 42 हो जाएगा। तो यहाँ से हम कह देंगे c equal to 42 minus 28 यानी कि सी इक्वल टू कितना आएगा आपका 14 सेंटीमीटर, यानी कि आपकी जो थर्ड साइड आ गई वो कितनी आ गई, 14 सेंटीमीटर आ गई, ठीक है, 14 सेंटीमीटर आ गई। अब जब HERON'S FORMULA से हमको सॉल्व करना होता है तो हमें चाहिए होता है सेमी पेरीमीटर। सेमी पेरीमीटर जिसे हम कहते हैं एस, सेमी पेरीमीटर जैसे हम दिखाते हैं एस से। अब ये होता है आपका A plus B plus C upon two. A plus B plus C कितना होता है आपका, देखो A, A plus B plus C यानी कि टोटल पेरीमीटर होता है 42 अपॉन टू, यानी कि हो जाएगा आपका 21 सेंटीमीटर, ये हो जाएगा, ठीक है, 21 सेंटीमीटर हुआ। तो अब देखो, अब HERON'S FORMULA क्या होता है, HERON'S FORMULA यानी कि HERON'S FORMULA यूज करेंगे तो HERON'S FORMULA होता है आपका under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ठीक है, ये यूज करेंगे। अब एस तो हमको पता है 21 है, एस 21 हो गया, माइनस ए कितना है 18 है, ऊपर हमको गिवन है, ए भी 18 है, और एस 21 माइनस बी कितना है 10, और एस 21 माइनस सी कितना है आपका 14, जो अभी आपने निकाल रखा है, ठीक है। तो अब आ जाएगा, ये हो जाएगा 21 multiply 21 minus eight three multiply 21 minus 10 11 multiply 21 minus 14 7 हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम 21 ही लिखते हैं, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन हो जाएगा मल्टीप्लाई 11, यानी कि दो 21 है तो स्क्वायर रूट करेंगे तो एक 21 बाहर आ जाएगा और 11 अंदर, यानी कि ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। यानी कि अगर आपसे इस तरीके का क्वेश्चन आ जाएगा तो आप उस तरीके से सॉल्व करोगे और आपका आंसर आ जाएगा 21 अंडर रूट 11 सेंटीमीटर स्क्वायर।
अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है sides of a triangle are in the ratio 12 ratio 17 ratio 25 यानी कि एक ट्राइंगल है जिसका तीनों साइड का रेशियो है 12, 17 और 25 and its perimeter is 540 सबसे पहले हम लिखेंगे perimeter perimeter of perimeter of triangle triangle कितना दे रखा है आपको? 540 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है? रेशियो ऑफ़ साइड्स भी दे रखा है ratio of sides ratio of sides यानी कि A ratio B ratio C जो आपको दे रखा है twelve ratio seventeen ratio twenty five तो हम ले लेंगे let A A equal to twelve x B equal to seventeen x और C equal to twenty five x हमने तीनों साइड को मान लिया, ठीक है? ये हो गया आपका। तो अब देखो, यहाँ पर हमको दे रखा है पेरीमीटर पेरीमीटर बराबर कितना है? 540 यानी कि 540 सेंटीमीटर। अब पेरीमीटर ऑफ़ ट्रायंगल क्या होता है? सम ऑफ़ ऑल साइड्स तो यानी कि इन तीनों साइड्स को ऐड करोगे 12x plus seventeen x plus twenty five x is equal to five forty अब जब इन तीनों को ऐड करोगे तो आपका आता है 54 x is equal to five forty अब 54 यहाँ मल्टीप्लाई में वहाँ जाके क्या हो जाएगा? डिवाइड तो 540 डिवाइडेड बाय 54 तो इससे हम काटेंगे इसको तो x इक्वल टू कितना आ जाएगा आपका? टेन यानी कि x की वैल्यू टेन आई तो दियर फोर एक्स की वैल्यू टेन आई तो a इक्वल टू कितना था? ट्वेल्व एक्स यानी कि ट्वेल्व मल्टीप्लाई टेन बोले तो वन ट्वेंटी ठीक है वन ट्वेंटी सेंटीमीटर बी था आपका यहाँ पर कितना? सेवनटीन एक्स सेवनटीन एक्स बोले तो सेवनटीन मल्टीप्लाई टेन बराबर वन सेवेंटी सेंटीमीटर बी आ गया आपका, और सी आपका था ट्वेंटी फाइव एक्स तो twenty five x is equal to twenty five multiply ten is equal to two fifty centimetre ये भी हो गया, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा क्या था? Sides of a triangle are in the ratio इतना इतना रेशियो दिया था तो हमने तीनों साइड भी निकाल दिए यहाँ पर, और उसका पेरीमीटर से हमने रेशियो निकाल दिया, और फाइंड इट्स एरिया अब हमको निकालना है उसका एरिया अब एरिया निकालने के लिए हमको चाहिए सेमी पेरीमीटर सेमी पेरीमीटर अगर इस क्वेश्चन में हमको कोई एक हाइट दी होती, यानी कि इन तीनों में से हमको अगर पता होता कि एक एक हाइट है और एक बेस है तो हम direct half base into height से ये निकाल देते इसका एरिया लेकिन हमको ये दिया नहीं है तो हम इसमें क्या निकालेंगे? HERON'S FORMULA लगाएँगे। अब HERON'S FORMULA के हमको चाहिए होता है सेमी पेरीमीटर सेमी पेरीमीटर जो कि होता है पेरीमीटर बाई टू अब पेरीमीटर है फाइव फोर्टी तो फाइव फोर्टी बाई टू बराबर कितना हो जाएगा? टू सेवेंटी यानी कि एस की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? टू सेवेंटी आ गई, ठीक है? अब HERON'S FORMULA लिखेंगे यहाँ पर हम। HERON'S FORMULA या फिर आप पेपर ले सकते हो बाय यूजिंग HERON'S FORMULA भी लिख सकते हो। तो HERON'S FORMULA हो जाता है आपका S S minus A S minus B और एस माइनस सी सिंपल अब एस की जगह लिख दोगे two seventy two seventy minus A कितना है आपका? One twenty two seventy minus one twenty Two seventy minus one seventy B की वैल्यू और टू सेवेंटी माइनस टू फिफ्टी यानी कि सी की वैल्यू ठीक है? अंडर रूट पूरे में आ जाएगा। ट्वेंटी टू सेवेंटी को ऐसे ही रहने दिया हमने। इन दोनों को माइनस किया तो वन फिफ्टी आया। इन दोनों को माइनस किया तो हंड्रेड आया। इन दोनों को माइनस किया तो ट्वेंटी आया। अब सीधी सी बात है हंड्रेड इसका स्क्वायर रूट होता है टेन का तो सीधे हम टेन बाहर लिख देंगे, ठीक है? और ट्वेंटी सेवन को आप nine multiply three multiply ten लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और फिफ्टीन को आप five multiply three multiply ten लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और ट्वेंटी को आप फाइव मल्टीप्लाई फोर भी लिख सकते हैं, फाइव फोर ट्वेंटी होता है, ठीक है? और हंड्रेड तो हमने टेन बाहर ले लिया है। अब नाइन का, नाइन किसका स्क्वायर रूट होता है? तीन का तो टेन मल्टीप्लाई थ्री हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है? और मल्टीप्लाई एक, दो तीन है तो एक तीन बाहर आ जाएगा, दो दस है तो एक दस बाहर आ जाएगा, दो पाँच है तो एक पाँच बाहर और फोर का टू बाहर आ जाएगा, यानी कि इन सबको मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री जा नाइन होता है, टेन टेन जा हंड्रेड, दो ज़ीरो और फाइव जा टेन, यानी कि नाइन थाउज़ेंड सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा आपका एरिया ऑफ़ दिस ट्रायंगल, ठीक है? तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। अगला क्वेश्चन है, देखिए, an isosceles triangle has perimeter 30 centimetre and each of the equal sides is 12 centimetre, यानी कि एक आइसोसेल ट्रायंगल है, ठीक है? आइसोसेल ट्रायंगल यानी कि जिसकी दो साइडें इक्वल होती हैं, और उसने कहा है कि and each of the equal sides is 12 centimetre, यानी कि जो दो इक्वल साइड है उन दोनों की मेज़रमेंट है आपकी 12 सेंटीमीटर। यानी कि सबसे पहले गिवन में आप लिखोगे, क्या लिखोगे? पेरीमीटर लिखोगे सबसे पहले तो, यानी कि जो आपको पेरीमीटर दे रखा है, पेरीमीटर ऑफ़ आइसोसेल ट्रायंगल लिखना आप पूरा is equal to thirty centimetre, ठीक है? पेरीमीटर ऑफ़ आइसोसेल ट्रायंगल को थर्टी सेंटीमीटर। फ़र्स्ट साइड लिखेंगे, फ़र्स्ट साइड जो कि ए से डिनोट करोगे वो हो जाएगा आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर। सेकेंड साइड दिखाएँगे जिसे भी आप बी से डिनोट करोगे, बी से उसे आप लिखोगे ट्वेल्व सेंटीमीटर। और थर्ड साइड जो कि आपकी सी होगी वो आपको निकालनी होगी, यानी कि एक्स मान लो, ठीक है? तो अब आपको पेरीमीटर दे रखा है, पेरीमीटर क्या होता है? A plus B plus C बराबर थर्टी सेंटीमीटर होता है। अब A plus B plus C क्यों किया? क्योंकि पेरीमीटर ऑफ़ ट्रायंगल होता है सम ऑफ़ ऑल साइड्स, यानी कि किसी भी ऑब्जेक्ट का पेरीमीटर होता है सम ऑफ़ ऑल साइड्स। तो sum of all sides A plus B plus C, A है आपका ट्वेल्व, बी है ट्वेल्व, सी पता नहीं, तो इक्वल टू थर्टी, ठीक है? तो twelve plus twelve twenty four plus C बराबर थर्टी, तो यहाँ से ट्वेंटी फोर को इधर लाओगे, C equal to thirty minus twenty four, that is C equal to आपका हो जाना है सिक्स सेंटीमीटर। तो आपका ए भी है, बी भी है, सी भी है, तो C equal to six centimetre आया। अब HERON'S FORMULA से निकालने के लिए आपको चाहिए होता है सेमी पेरीमीटर। सेमी पेरीमीटर निकालने के लिए आपको करना पड़ता है perimeter by two, perimeter divided by two, और पेरीमीटर है आपका thirty upon two is equal to fifteen, यानी कि फिफ्टीन आ गया आपका एस, फिफ्टीन सेंटीमीटर, ठीक है? यूनिट लिखना कभी मत भूलिएगा, आपके मार्क्स कट सकते हैं। अब निकालते हैं HERON'S FORMULA, by using HERON'S FORMULA लिखेंगे आप लोग, HERON'S FORMULA लगाएँगे और हमारा जो फॉर्मूला है वो होगा S S minus A, S minus B and S minus C. Simple, S कितना है आपका फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस ए कितना है आपका ट्वेल्व, बी भी है ट्वेल्व, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व Fifteen minus twelve and S minus C यानी कि फिफ्टीन माइनस सी है आपका सिक्स, ठीक है। अब देखो फिफ्टीन लिखा, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व भी कितना हो जाएगा, multiply three, multiply fifteen minus twelve भी थ्री, और फिफ्टीन माइनस सिक्स आएगा आपका नाइन, ठीक है। अब आपको स्क्वायर रूट निकालना होता है तो थ्री और थ्री दोनों का एक एक, एक जोड़ा है तो थ्री बाहर आ जाएगा, और नाइन इसका स्क्वायर रूट होता है थ्री का, ये बाहर आ जाएगा और अंडर रूट फिफ्टीन ऐसे ही रहेगा, यानी कि एरिया हो जाएगा आपका nine under root fifteen centimetre square, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आपका क्या होगा, आपका ये फॉर्मूला निकल आएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो और ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे और वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट करके जरूर जाएं कि आपको वीडियो कैसी लगी करके। तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, अपने ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास आप सही बनाए रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, जय हिंद, जय भारत।